आज का हम लोगों का टॉपिक है compound formation from its ion. Means जैसे कुछ कंपाउंड्स होते हैं, जैसे अगर हम बात करें N A two O sodium oxide, calcium oxide, aluminium oxide, calcium chloride, sodium carbonate, aluminium sulphate, calcium phosphate, इस तरह के बहुत सारे कंपाउंड होंगे, ठीक है। लेकिन इसको बनाने के कुछ, इसको बनाने के कुछ तरीके होते हैं। बनाने के तरीके मतलब कि हम इनको इनकी वैलेंसी से इनके कंपाउंड के फॉर्मूले को हम जान सकते हैं। जैसे मान लो कि हमसे कहा गया कि कैल्शियम फॉस्फेट का क्या फार्मूला होगा, ठीक है, अब हमको नहीं ध्यान आ रहा है, लेकिन अगर हमको इनकी वैलेंसीज पता है, ठीक है, कि इनकी वैलेंसीज क्या है, तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, इनके ये फॉर्मूले बना सकते हैं। तो आज की क्लास में हम लोग यही समझेंगे कि जो कंपाउंड जैसे लिखे हुए हैं तो इनको इनके आयन से, इनको इनके आयन से कैसे बनाया जाएगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। इससे पहले पहले हम वैलेंसी समझ लेते हैं कि वैलेंसी क्या होती है। देखो, वैलेंसी होती है आउटर मोस्ट शेल में, जैसे एक कॉन्फ़िगरेशन होता है two eight eighteen thirty two, ये कॉन्फ़िगरेशन, ठीक, बोरबरी रूल, और one S two, two S two, two P six, ठीक है, आफबाउ रूल। इन दोनों मेथड से हम क्या कर सकते हैं, किसी भी एटम की वैलेंसी निकाल सकते हैं। अगर हमको वैलेंसी पता चल जाएगी तो हमको ये पता चल जाएगा कि उस एटम के ऊपर कितना पॉजिटिव चार्ज है या कितना निगेटिव चार्ज है। अगर ये दो चीज़ें हमको पता चल जाती हैं तो हम क्या बना सकते हैं, उस कंपाउंड का फॉर्मूला हम पता कर सकते हैं कि इस कंपाउंड का फॉर्मूला क्या होगा, ठीक है। तो देखो, वैलेंसी में एक पॉइंट आता है जिसे हम कहते हैं outer most shell. Outer most shell, outer most shell क्या होती है? आउटर मोस्ट शेल बाहर की सेल होती है जो ये बताती है कि किसी एटम की वैलेंसी क्या होगी। अभी हम नॉर्मल मेथड यूज़ कर रहे हैं, जैसे हमको सोडियम है, ठीक है, सोडियम का एटॉमिक नंबर कितना होता है, 11। इसका हमने कॉन्फ़िगरेशन किया 281, ये इसका कॉन्फ़िगरेशन होगा। क्लोरीन है, इसका हमने कॉन्फ़िगरेशन किया 287, ठीक, ये इसका क्या हो गया, कॉन्फ़िगरेशन हो गया। अब किसके ऊपर कितने प्लस आएंगे या किसके ऊपर कितने माइनस चार्ज आएंगे वो कैसे निकालते हैं, तो उस, तो उसके लिए एक रूल होता है अगर मान लो ये हमारी आउटर मोस्ट शेल है, इसी को हम क्या कहेंगे, आउटर मोस्ट शेल, बाह्यतम कोश जो बाहर पड़ रही है, यही वैलेंसी शो करती है, ठीक है। तो आउटर मोस्ट शेल में जो इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं वो one two three four five six seven eight eighteen thirty two, ये इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, ठीक है। तो नॉर्मल रूल हमको ये याद रखना है अभी के लिए कि अगर आउटर मोस्ट शेल में एक दो तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक, ये इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक दो तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं तो वो क्या करते हैं, डोनेट कर देते हैं, देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जब एक देगा तो इसके ऊपर कैसा चार्ज आएगा, एक पॉजिटिव आएगा, दो दे देगा तो दो प्लस हो जाएगा, तीन दे देगा तो इसके ऊपर कितना प्लस हो जाएगा, तीन प्लस, इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, दे रहा है, ठीक है। चार पे कुछ नहीं होगा, ये शेयरिंग शो करता है। पाँच पर, पाँच छः सात पर ये इलेक्ट्रॉन लेगा, ठीक है, ये जो है ये इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, ठीक है। कितने गेन करेगा, उतने गेन करेगा जिससे इसका आठ कंप्लीट हो जाए, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाए, इसी को कहते हैं ऑक्टेट। यहाँ पे जब ये देंगे तो भी इनका ऑक्टेट कंप्लीट होगा, और जब ये इलेक्ट्रॉन लेंगे तब भी इनका क्या होगा, ऑक्टेट कंप्लीट होगा, ठीक। तो पाँच पर ये कितने लें, पाँच पर ये तीन इलेक्ट्रॉन लेंगे, ठीक है। तीन इलेक्ट्रॉन का मतलब तीन माइनस। छः पर ये कितने लेंगे, दो इलेक्ट्रॉन ले लें, इनका ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा, मीन्स दो माइनस, ठीक है। सात पर कितने ले, लेंगे ये, सात पर ये एक इलेक्ट्रॉन लेंगे, एक इलेक्ट्रॉन का मतलब एक माइनस, ठीक है। तो यही कुछ छोटे से रूल हैं जिससे हम क्या कर सकते हैं, जो छोटे छोटे कंपाउंड हैं उनका हम फॉर्मूले पता कर सकते हैं, ठीक है। आउटर मोशन में अगर एक दो तीन आएगा तो ये डोनेट करेगा, एक पर एक प्लस, दो पर दो प्लस, तीन पर तीन प्लस, ठीक। पाँच छः सात पर क्या होगा, पाँच छः सात पर ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन लेगा, किस लिए लेगा, जिससे ये क्या कर सके, अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर सके, ठीक है। देखो डोनेशन और गेन, जो भी इलेक्ट्रॉन का, जो इलेक्ट्रॉन डोनेट होंगे या जो इलेक्ट्रॉन गेन होंगे, ठीक है, ये पॉइंट तभी होगा जब इसका ऑक्टेट क्या हो, कंप्लीट हो। अब जैसे मान लो किसी के आउटर मोस्ट शेल में एक है, लेकिन एक वो तभी देगा, एक वो तभी देगा जब एक देने पर उसका ऑक्टेट कंप्लीट हो। एग्जाम्पल के तौर पर जैसे हाइड्रोजन की हम बात करें तो हाइड्रोजन को तो एटॉमिक नंबर वन होता है, इसके आउटर मोस्ट शेल में तो वन ही है, ठीक है। अगर मान लो कि ये किसी को इलेक्ट्रॉन दे देगा, अब जैसे ये रूल याद रखा जाए कि आउटर मोस्ट शेल में एक होगा तो वो इलेक्ट्रॉन दे देगा। अगर ये पॉइंट ना बताया जाता कि ऑक्टेट भी कुछ होता है। अगर केवल यही बताया जाता कि आउटर मोस्ट शेल में एक होगा तो वो क्या करेगा, एक दे देगा, तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या होना चाहिए, ये एक दे देगा। जब ये एक दे देगा तो इसके पास तो इलेक्ट्रॉन जीरो हो जाएंगे ना, ठीक है। तो रूल ये कहता है कि इलेक्ट्रॉन तभी देगा, ये इलेक्ट्रॉन तभी लेगा जब उसका क्या हो, ऑक्टेट कंप्लीट हो, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर देखो सोडियम है, सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में एक है, अगर ये एक दे दे तो इसका क्या हो जाएगा, इसका ऑक्टेट कंप्लीट रहेगा। और इनमें इनको देखो, ये एक ले लें, ये एक इलेक्ट्रॉन गेन कर लें तो भी इनका ऑक्टेट क्या हो जाएगा, कंप्लीट हो जाएगा। तो ये जो पॉइंट होते हैं, ये पॉइंट तभी यूज़ होते हैं, ठीक है, जब इलेक्ट्रॉन डोनेट करने पर या इलेक्ट्रॉन गेन करने पर उनका ऑक्टेट कंप्लीट हो। अगर मान लो आउटर मोस्ट शेल में एक दो तीन आ रहे हैं तो वो डोनेट करेंगे, लेकिन डोनेट कब करेंगे, जब उनका क्या हो जाए, ऑक्टेट कंप्लीट हो। अब यहाँ पर देखो एक है, ये एक ईजिली क्या कर सकता है, रिमूव कर सकता है इलेक्ट्रॉन, क्यों, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन दे देगा तो इसका ऑक्टेट क्या रहेगा, कंप्लीट रहेगा। यहाँ पर देखो ये एक ले लेंगे, क्यों ले लेंगे, क्योंकि अगर इनको एक मिल जाए तो इनका ऑक्टेट क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। और जितने भी एटम्स होते हैं वो चाहते हैं कि हम अपना ऑक्टेट कंप्लीट कर लें, क्योंकि जब इनका ऑक्टेट कंप्लीट होगा तभी ये किसके अकॉर्डिंग हो जाएंगे, तब ये इनर्ट गैस के अकॉर्डिंग बिहेवियर शो करेंगे, ठीक। इस पर भी कुछ नहीं होगा क्योंकि ये जितने भी एलिमेंट होते हैं वो सब चाहते हैं अपना ऑक्टेट कंप्लीट करना, अपने आप को इनर्ट गैस, इनर्ट गैस के अकॉर्डिंग चेंज करना चाहते हैं, ठीक है। तो ये पॉइंट ध्यान रखना। अब जैसे हाइड्रो यहाँ पर एक है तो ये एक डोनेट नहीं कर देगा, डोनेट तभी करेगा जब डोनेट करने पर उसका ऑक्टेट क्या रहे, कंप्लीट रहे, ठीक है। जैसे हमने यहाँ पर एग्जांपल लिया था सोडियम का, सोडियम का 11 है, सोडियम का 11 है तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, 2 8 1। अब यहाँ पर देखो आउटर मोस्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन है, अगर ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है तो इसका क्या हो जाएगा, ऑक्टेट कंप्लीट हो जाएगा। तो ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा, जब ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो डोनेट करने के बाद इस सोडियम के ऊपर कितने प्लस आ जाएंगे, एक प्लस आ जाएगा। इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या बचेगा, 2 8, ठीक। यही हमारे आयनिक बॉन्ड भी शो करते थे। क्लोरीन का 17 होता है, इसका कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगा 2 8 7, ठीक है। अब ये क्या करेगा, अगर एक इलेक्ट्रॉन इसको कहीं से मिल जाए तो ये क्या करेगा, अपने आप को स्टेबल कर लेगा। तो जब ये एक इलेक्ट्रॉन ले लेंगे तो इसके ऊपर एक माइनस आ जाएगा, एक इलेक्ट्रॉन लिया है ना, इसने एक इलेक्ट्रॉन डोनेट किया है, डोनेट किया है और इसने एक इलेक्ट्रॉन लिया है, 2 8 8, ठीक है, इसने एक इलेक्ट्रॉन गेन किया है, ठीक है। तो इसका ऑक्टेट क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। अब ज़रा देखो, जैसे सोडियम है, सोडियम ने सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना था, सोडियम को एक इलेक्ट्रॉन देना था, क्लोरीन को एक इलेक्ट्रॉन लेना था, तो होता क्या है इसमें, कि सोडियम क्या करते हैं, अपना एक इलेक्ट्रॉन क्लोरीन को दे देते हैं, तब हमारा यहाँ पे क्या बन जाता है, कंपाउंड NaCl बन जाता है। तो हमको यही चीज़ समझना है कि अगर हम इसके ऊपर ये चार्ज, ये जो इसके ऊपर लिखा होता है ये होता है चार्ज, और इस पूरे को हम कहते हैं आयन कहते हैं। ठीक है, जैसे ये जो लिखा हुआ है Na plus, तो इसके ऊपर ये जो है ये है चार्ज है, और इस पूरे को हम कहेंगे आयन कहेंगे। ठीक है, क्या कहेंगे, सोडियम आयन। अगर ये चार्ज हमको पता चल जाते हैं, चार्ज दो टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज होगा और एक निगेटिव चार्ज होगा। ठीक है, लेकिन इन दोनों में कहा जाए एक पॉजिटिव चार्ज, एक निगेटिव चार्ज, और एक कैसा होता है, न्यूट्रल होता है। तो ज़्यादा स्टेबल कौन सा होता है, जो न्यूट्रल ज़्यादा स्टेबल होता है। ठीक है, तो अगर ये चार्ज हमको पता चल जाएंगे तो हम इसके क्या निकाल सकते हैं, ये फॉर्मूले हम इसके फाइंड कर सकते हैं। ठीक, तो अगर चार्ज पता चल जाए तो फॉर्मूले कैसे फाइंड करेंगे, तो देखो ज़रा, यही हम सोडियम क्लोराइड का एग्जाम्पल ले रहे हैं। सोडियम के ऊपर क्या है, एक प्लस आया, क्लोरीन के ऊपर क्या आया, एक माइनस आया। ठीक है, तो रूल क्या कहता है कि दोनों एटम पर हमने क्या लिख लिए, चार्ज लिख लिए। चार्ज लिखने के बाद इनके चार्ज को देखते हैं, अगर दोनों चार्ज बराबर हैं, दोनों चार्ज इक्वल हैं, इक्वल का मतलब जैसे यहाँ पे भी एक प्लस है, यहाँ पे भी एक प्लस है, इसमें भी एक प्लस है, इसमें सॉरी इसमें भी एक प्लस है, इसमें एक माइनस है, चार्ज इक्वल है, तो इसमें कोई भी चेंजिंग नहीं होगी अगर चार्ज इक्वल होते हैं। जैसे यहाँ पर मान लो, जैसे कैल्शियम की बात करते हैं, दो प्लस दो माइनस, यहाँ पे भी दो प्लस है, यहाँ पे भी दो माइनस है, चार्ज इक्वल है, तो कोई भी चेंजेस नहीं करेंगे, इनको ऐसे ही जोड़ करके लिख देंगे NaCl, CaO, calcium oxide, ये फॉर्मूला हो गया। ठीक है, पहला पॉइंट क्या बताया, फर्स्ट पॉइंट क्या बताया गया है कि अगर चार्ज इक्वल होते हैं तो इनमें आयंस में कोई भी चेंजिंग नहीं होगी, इनको एक साथ जोड़ करके ऐसे ही लिख दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन अगर चार्ज डिसबैलेंस हो जाते हैं, फॉर एग्जांपल जैसे कैल्शियम, कैल्शियम का 20 होता है, कॉन्फ़िगरेशन होगा 2 8 8 2। क्लोरीन, क्लोरीन का 17 होता है, 2 8 7। अब दे-, देखो जरा इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो हैं। ये क्या कर सकता है, दो दे सकता है, क्योंकि अगर ये दो दे देगा तो इसका क्या होगा, इसके आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, आठ हो जाएंगे, इसका ऑक्टेट क्या होगा, कंप्लीट हो जाएगा। ठीक, तो ये दो दे सकता है। बताया था ना कि आउटर मोस्ट शेल में एक दो तीन होता है तो वो डोनेट कर सकता है। ठीक है, तो ये डोनेट कर देगा। तो मीन्स यहाँ से हमको ये पता चला कि कैल्शियम के ऊपर कितने चार्ज हुए, दो प्लस हुए।
क्लोरीन एक लेगा तो क्लोरीन के ऊपर क्या हो गया, एक माइनस। इस बार देखो चार्ज इक्वल नहीं है। अगर चार्ज इक्वल नहीं होते हैं तो क्या करते हैं, जो भी चार्ज आए हैं इनका हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। इनका हम क्या करते हैं, जो आयंस होते हैं उसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। मतलब जैसे कैल्शियम के ऊपर टू प्लस है तो इस जो भी जितने भी प्लस हैं उसको हम क्या करेंगे, क्लोरीन में मल्टीप्लाई कर देंगे, और इसके ऊपर जितने भी माइनस हैं उसको हम किसमें मल्टीप्लाई कर देंगे, कैल्शियम में। अगर चार्ज डिसबैलेंस होते हैं, मींस इक्वल नहीं होते हैं, तो जो चार्ज के नंबर्स होते हैं उनको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर दिया जाता है। कैल्शियम के ऊपर दो प्लस हैं, ठीक, तो हम क्या करेंगे, क्लोरीन में हम दो से मल्टीप्लाई कर देंगे, और क्लोरीन के ऊपर एक माइनस है तो इसमें हम क्या करेंगे, एक से मल्टीप्लाई कर देंगे। यही हमारा क्या बन जाएगा, फॉर्मूला। अब ज़रा देखो, कैल्शियम में दो प्लस थे, मीन्स हम क्लोरीन में टू से मल्टीप्लाई कर देंगे। क्लोरीन के ऊपर एक माइनस है तो कैल्शियम में वन से मल्टीप्लाई कर देंगे, मीन्स इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, C A C L two, ये पॉइंट बन जाएगा। अगर चार्ज बैलेंस होते हैं, चार्ज इक्वल होते हैं, ठीक है, जितने प्लस हैं उतने ही माइनस हैं, कोई भी चेंजिंग नहीं होगा। चार्ज डिसबैलेंस हो जाते हैं तो जितने भी चार्ज के, जो भी चार्ज के नंबर होते हैं उसमें क्रॉस मल्टीप्लिकेशन कर देते हैं। एग्जाम्पल दूसरा, जैसे एल्युमिनियम ऑक्साइड बनाना है, ठीक है, तो एल्युमिनियम का होता है थर्टीन, ऑक्सीजन का होता है eight, configuration two eight three, oxygen का configuration two six, outer shell में थ्री है, ये थ्री ट्रांसफ़र कर सकता है, थ्री दे सकता है, मतलब एल्युमिनियम के ऊपर कितने प्लस हो सकते हैं, थ्री प्लस। ऑक्सीजन दो गेन करेगा, ऑक्सीजन के ऊपर हो सकते हैं दो माइनस। मीन्स जो यहाँ पर आयंस बने हैं उसमें एल्युमिनियम के ऊपर थ्री प्लस है, ऑक्सीजन के ऊपर दो माइनस है, चार्ज डिसबैलेंस है, यहाँ पर तीन प्लस है, यहाँ पर दो माइनस है, तो इस दो से हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे और इस तीन से हम इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो गया, जो भी चार्ज के नंबर हैं उनका क्रॉस मल्टीप्लिकेशन हो गया है। दो थे तो एल्युमिनियम में दो से, यहाँ पे थ्री थे तो ऑक्सीजन में थ्री से, मीन्स इसका फॉर्मूला यहाँ पर क्या बनेगा, एल्युमिनियम के हो गए दो, ऑक्सीजन के हो गए थ्री, ये बन गया एल्युमिनियम ऑक्साइड। ठीक है, कुछ और एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे कैल्शियम कैल्शियम ऑक्साइड हो गया है, कैल्शियम सल्फेट लेते हैं। तो कैल्शियम के ऊपर होता है टू प्लस, सल्फेट होता है S O four minus minus, sulphate ion, ठीक। तो देखो दो प्लस हैं और दो ही माइनस हैं, कोई भी चेंजिंग नहीं होगी, दोनों को क्या करेंगे, ऐसे ही ऐड करके लिख देंगे। क्या फॉर्मूला बन जाएगा, सी ए एस ओ फोर, ठीक है। कुछ और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे मान लो कि हमको बनाना है एल्युमिनियम हाइड्रोक्साइड बनाना है, ठीक है। तो एल्युमिनियम के ऊपर थ्री प्लस होते हैं, हाइड्रोक्साइड होता है ओ एच माइनस, तो यहाँ पर थ्री प्लस है, एक माइनस है, चार्ज इक्वल नहीं है, तो इसमें थ्री है तो मतलब इसमें किससे मल्टीप्लाई होगा, थ्री से, यहाँ पे वन है तो किससे मल्टीप्लाई होगा, इसमें वन से। फॉर्मूला क्या बनेगा, ए एल ओ एच का होल थ्राइस, ठीक। जैसे एक एग्जांपल यहाँ पर ले रहे हैं, सोडियम सल्फाइड, सोडियम सल्फाइड, तो सोडियम सल्फाइड किससे बना हुआ है, सोडियम और सल्फर से। तो सोडियम को तुमको पता है प्लस वन होता है, सल्फर का कितना होता है, सिक्सटीन होता है, टू एट सिक्स मीन्स दो गेन करेगा दो माइनस, तो यहाँ पर सोडियम के ऊपर है वन प्लस, एस के ऊपर टू माइनस, ठीक है। तो यहाँ पर टू है, यहाँ पे वन है, डिसबैलेंस है, तो इसमें किससे मल्टीप्लाई होगा, टू से, और इसमें वन से। फॉर्मूला क्या बनेगा, एन ए टू एस, ठीक है। कुछ आयंस यहाँ पे बता रहे हैं जो याद रखने पड़ेंगे, ठीक है, उनके चार्ज और उनके नाम। जैसे एन एच फोर प्लस, इसको क्या कहेंगे, इसे हम कहेंगे अमोनियम आयन, अमोनियम आयन, ठीक। जैसे N O three minus nitrate ion. ये पॉइंट याद रखना कि कभी भी किसी के ऊपर प्लस या माइनस लगा हुआ है तो उसमें हम आयन ज़रूर जोड़ेंगे। और ये सब कहाँ यूज़ होंगे, ये सब हम लोगों के प्रैक्टिकल में, प्रैक्टिकल में ये सब चीज़ें बहुत पूछी जाती हैं, ठीक है। S O four minus minus sulphate ion.
O H minus hydroxide ion, C H three C O O minus acetate ion, C two O four two minus ऐसे लिखा हो, ये इसको ऐसे भी लिख देते हैं C O O minus C O O minus. इसका नाम क्या हो जाएगा? ऑक्सलेट आयन कहा जाएगा। C O three minus minus, इसे कहेंगे कार्बोनेट आयन। ठीक है, तो इतने कुछ आयन्स हैं, और भी होते हैं, फिलहाल इतने के नाम तुम लोगों को याद रखना है। जैसे एक और P O four minus minus minus, इसे हम कहेंगे फॉस्फेट, फॉस्फेट आयन। ठीक है, तो इनसे भी हमारा क्या होगा, कंपाउंड बनेंगे। अब जैसे एक एग्जांपल लेते हैं, जैसे मान लो कि तुमसे कहता है कि तुमको अमोनियम कार्बोनेट बनाना है, अमोनियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होगा? तो देखो अमोनियम कार्बोनेट में ये हो गया अमोनियम, देखो एन एच थ्री जो होती है वो अमोनिया होती है, इसे कहते हैं अमोनियम आयन। ठीक है, क्या बनाना है? अमोनियम कार्बोनेट बनाना है, तो ये हो गया अमोनियम। ठीक है, कार्बोनेट का क्या फॉर्मूला बताया है ये, ठीक, अमोनियम के ऊपर एक पॉजिटिव है, कार्बोनेट के ऊपर दो निगेटिव है, ये इसका, ये दोनों फॉर्मूले हम यहाँ पर लिखते हैं। N H four plus C O three minus minus, ये अमोनियम है, ये कार्बोनेट है, दोनों को मिला देंगे तो अमोनियम कार्बोनेट बन जाएगा। लेकिन इसके चार्ज देखें, यहाँ पर चार्ज कितने हैं, वन, तो मतलब इसमें मल्टीप्लाई होगा वन से, यहाँ पर टू है तो इसमें किससे मल्टीप्लाई होगा, टू से, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, N H four whole twice C O three. ठीक है, इसी तरह जैसे ऊपर हमने पढ़ा था कैल्शियम फॉस्फेट, ठीक, कैल्शियम फॉस्फेट या इसी को बोन ऐश भी कहते हैं। ठीक है, बोन ऐश हड्डी की राख भी कहा जाता है कैल्शियम फॉस्फेट को। उसका फॉर्मूला देखो, कैल्शियम के ऊपर दो प्लस होते हैं, ठीक, फॉस्फेट का फॉर्मूला लिखा है, ये लिखा है फॉस्फेट आयन, कितने माइनस होते हैं फॉस्फेट पर, P O three P O four three minus, ठीक है। अब यहाँ पर देखो दो प्लस हैं, यहाँ पर देखो तीन प्लस हैं, डिसबैलेंस है, तो इसमें किससे मल्टीप्लाई होगा, दो से, इससे इसमें किससे मल्टीप्लाई हो जाएगा, सॉरी इसमें थ्री है ना, तो इसमें मल्टीप्लाई होगा थ्री से, इसमें टू है तो इसमें मल्टीप्लाई हो जाएगा टू से, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन होती है ना, यहाँ पे कैल्शियम के पास दो प्लस है तो इसमें मल्टीप्लाई होगा टू से, और यहाँ पे थ्री प्लस थ्री माइनस है तो इसमें कैल्शियम में कितने से मल्टीप्लाई होगा, थ्री से, तो इसका फॉर्मूला क्या बन जाएगा, C A three P O four का होल ट्वाइस। ये होता है बोनस, या इसी को कहते हैं कैल्शियम फॉस्फेट कहा जाता है, ठीक है। और कोई एग्जांपल देख लें, जैसे मान लो कि कहता है सोडियम नाइट्रेट या कैल्शियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होगा, या एल्युमिनियम नाइट्रेट कहते हैं, या पोटेशियम नाइट्रेट देख लेते हैं। पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट को नाइट्राई भी कहा जाता है, शोरा कहा जाता है। पोटेशियम के नाइट्रेट N O three minus होता है। नाइट्रेट देखो यहीं तो लिखा है, nitrate N O three minus, ठीक है। पोटेशियम का कितना होता है, पोटेशियम का होता है नाइनटीन, तो इसका कॉन्फ़िगरेशन क्या आ जाएगा, टू एट एट वन, ठीक है। आउटर मोस्ट शेल में कितना आ रहा है, वन, तो पोटेशियम के ऊपर कितना पॉजिटिव आ गया, one, N O three minus, दोनों के चार्ज क्या है, इक्वल है, तो फॉर्मूला क्या हो जाएगा, फॉर्मूला हो जाएगा के एन ओ थ्री, इसी को नाइट्राई कहते हैं या इसी को शोरा कहा जाता है, ठीक है। जैसे कैल्शियम ऑक्सलेट कहता है बनाने के लिए, कैल्शियम ऑक्सलेट कैसे बनेगा, ठीक है। तो कैल्शियम चार्ज तो समझ में आ ही रहा होगा, कैल्शियम के ऊपर दो पॉ-, दो पॉजिटिव हैं। ऑक्सलेट का क्या फॉर्मूला भी हमने पढ़ा है, चाहे ये लिखो चाहे ये लिखो, अक्सर ये वाला फॉर्मूला देखने को मिलता है, ठीक है। तो देखो क्या हो जाएगा, C O O C O O minus minus, ठीक है। देखो दो प्लस हैं और दो ही माइनस हैं, दो प्लस हैं दो ही माइनस हैं, तो इसका फॉर्मूला क्या हो जाएगा, इसका फॉर्मूला ऐसे लिखेंगे C A C two O four लिख दो, ठीक। या अगर इसी वे में लिखना है या इसी के साथ लिखना है तो कैसे लिख देंगे, C O O C O O C A, ठीक है। कई बुकों में यहाँ पर दो प्लस दिखला देते हैं, ये एक माइनस शो कर देता है, मतलब इसने दो, दो इलेक्ट्रॉन, एक इस, एक इसको इलेक्ट्रॉन दिया होगा, एक इसको इलेक्ट्रॉन दिया होगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारा कैल्शियम ऑक्सलेट। तो इन मेथड से हम, ये जो मेथड दिए गए हैं, बताए गए हैं, इससे हम कुछ कुछ फॉर्मूले ऑर्गेनिक के या इनऑर्गेनिक के निकाल सकते हैं। जैसे इसमें ही एक बहुत फार्मूला पूछा जाता है कैल्शियम एसीटेट, ठीक है, कैल्शियम एसीटेट का क्या फार्मूला हो जाएगा, ठीक है। तो कैल्शियम देखो ज़रा, कैल्शियम एसीटेट, कैल्शियम के ऊपर टू प्लस होता है, एसीटेट, एसीटेट का क्या फार्मूला पढ़ा है, C H three C O O minus, ये तो पढ़ा था। अब यहाँ पर देखो दो प्लस है, एक माइनस है, तो इसमें कितने से मल्टीप्लाई होगा, इसमें मल्टीप्लाई होगा दो से, और इसमें कितने से मल्टीप्लाई होगा, एक से, ठीक। तो फॉर्मूला क्या बनेगा, C H three C O O का whole twice C A, calcium acetate. Clear है? तो ये कुछ तरीके थे जिससे अगर तुम्हें चार्ज पता है, ठीक, तो कुछ हद तक तुम कंपाउंड्स क्या कर सकते हो, निकाल सकते हो। लेकिन उसके लिए तुमको ये चार्ट जो है याद होना चाहिए, ठीक। इसी तरह अगर सल्फाइड कह देगा तो एस ओ थ्री हो जाता है, ठीक। एक दो पॉइंट यहाँ पे लिखे नहीं है तो वो बुक में देख लेना, कुछ फॉर्मूले उसमें मिल जाएंगे। यहाँ पे हमने केवल आज की क्लास में तुम लोगों को ये बताया है कि अगर मान लो कोई कि कोई फार्मूला तुम्हारे दिमाग से स्लिप हो जाता है, ठीक, तो तुम उसको कैसे निकाल सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग कुछ I U P S C name discuss करेंगे, और अगर इसमें तुमको किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम आ रही है तो तुम बाय कमेंट हमसे इसका आंसर पूछ सकते हो। Thank you.